श्रीलंका में हालात हुए बेकाबू, कार्यवाहक राष्ट्रपति ने सुबह से लगाया कर्फ्यू, पीएम आवास के सामने एक प्रदर्शनकारी की मौत। सीएम पुष्कर सिंह धामी का खटीमा दौरा आज, व्यापारी मंडल के नवनिर्वाचित पदाधिकारियों के शपथ ग्रहण में होंगे शामिल। यूपीए समर्थित राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा पहुंचे भोपाल, कांग्रेस और यूपीए समर्थित विधायकों से मांगेंगे समर्थन। 18 जुलाई को राष्ट्रपति के पद के लिए होनी है वोटिंग। भूपेश कैबिनेट की अहम बैठक आज, मुख्यमंत्री निवास में होगी बैठक। मछुआ नीति को मिल सकती है मंजूरी, ट्रांसफर पॉलिसी और मानसून सत्र को लेकर होगी चर्चा। कांवड़ यात्रा की तैयारी को लेकर मेरठ में एसीएस होम और डीजीपी की अहम बैठक, हर जिले की तैयारियों की होगी समीक्षा। 17 जुलाई से शुरू होगी विशाल कांवड़ यात्रा। मध्य प्रदेश में फिर डराने लगे कोरोना के लगातार बढ़ते मामले, बीते 24 घंटे में 171 नए मरीज आए सामने। छत्तीसगढ़ में भी एक दिन में 386 नए मरीजों की पहचान। देश में 18 साल से ऊपर के सभी लोगों को मुफ्त में लगेगा कोरोना का बूस्टर डोज। 15 जुलाई से शुरू होगा अभियान, 75 दिन के लिए ही मिलेगी सुविधा। उत्तराखंड के पहाड़ी जिलों में बारिश ने मचाई तबाही, चमोली में जगह जगह सड़क पर टूटकर गिरी चट्टानें, लैंडस्लाइड होने से बद्रीनाथ हाईवे हुआ बंद।